जय Hind friends, welcome to my OPC YouTube channel study material A to Z. AOC fireman और ट्रेड्समैन के बारे में दोस्तों आज जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है बात करने वाले हैं, क्योंकि जब बाद में जो है ना आपके कमेंट आते हैं कि सर मेरा पेपर इतना अच्छा हुआ था और फिर मेरा जो है नाम नहीं आया, यानी मेरा ज्वाइनिंग लेटर नहीं आया। ऐसे मैंने बहुत सारे मेरे भाई को देखा, जैसे यहाँ पे एनडीए का दोस्तों अभी एग्ज़ाम हुआ, एलडीसी का, उसके अलावा आपका एओसी मटेरियल असिस्टेंट का एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ और एएससी का भी एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ। तो आपकी कौन सी जो गलतियाँ हैं दोस्तों जो आपको नहीं करनी है, और ये वीडियो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट दोस्तों रहने वाला है अगर आप एओसी का पेपर दे रहे हैं या फिर देने की सोच रहे हैं। दोनों ही यहाँ पे कैंडिडेट दोस्तों मैं इंक्लूड करूँगा, क्योंकि हो सकता है कि इस वीडियो को थोड़े दिन बाद में जो है लोग देखें जब आपकी नई भर्ती आए। तो सभी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैंने दो चीज़ें डाल दी है भाई, जो आपकी सबसे ज़्यादा डिमांडेड चीज़ है आपका, एक तो दोस्तों टेलीग्राम चैनल और एक मैंने यहाँ पे डाल दिया आपका WhatsApp Group है, क्योंकि यार इसको लेकर है ना भाई इतना ज़्यादा मतलब हवाबाजी करते हैं भाई कि हमें WhatsApp Group में ऐड कर दो, टेलीग्राम में ऐड कर दो। तो दोनों के दोनों भाई डाल दिए हैं डिस्क्रिप्शन में, जिनको जुड़ना है वो जुड़ जाए, जो कि दोस्तों झमाझम। अब हम बात करते हैं मेनली एओसी यानी दोस्तों आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्पस के बारे में। पहली चीज़ तो दोस्तों एक मिथ्या यहाँ पे बैठ चुकी है कि पेपर बिल्कुल हलवा आएगा और हम 120 प्लस जो है क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर देंगे और इससे ज़्यादा जो है कट ऑफ नहीं जाएगा, लगभग 120 के अराउंड आपको हर कोई बता रहा है, ठीक है। ये एक बड़ा जो है यहाँ पे मतलब जो है मुझे बार-बार कैंडिडेट के द्वारा जो है बोला जा रहा है कि सर मेरे इतने मार्क्स आ रहे हैं और मेरा सिलेक्शन हो जाएगा क्या, मैं 120 लेकर आ रहा हूँ ऑनलाइन टेस्ट में। ऑनलाइन टेस्ट देना और दोस्तों ऑफलाइन के अंदर आप नंबर लाना दोस्तों डिफरेंट आपको देखने को मिल जाएगा। ये थोड़ा सा डिफरेंस आपको देखने को वहाँ पे ज़रूर मिलेगा, बट ये चीज़ें अभी नहीं मैं कहूँगा, बट थोड़ा सा डिफरेंस, क्योंकि दोस्तों अगर आप ऑनलाइन पेपर दे रहे हैं तो वे ऑफ आपका जो है वही होना चाहिए कि आप में जो है ऑफलाइन पेपर देना है। तीसरी जो चीज़ इंपॉर्टेंट है कि जो कि दोस्तों आपको पता है 22 सेंटर जो कि जिसमें फिजिकल चले थे और वहीं पे आपके सबके लगभग जो है जितने भी कैंडिडेट हैं उनके आपके यहाँ पे सेंटर भेजे, तो जितने भी कैंडिडेट थे उन सबको क्या किया गया है, मैंने ये लिस्ट क्यों ओपन की है, ये भी एक बहुत ज़रूरी काम है दोस्तों। ये एक आपकी मटेरियल असिस्टेंट की लिस्ट है और आपको लगेगा कि आपका रिटन एग्जाम क्लियर हो चुका है, क्वालिफाइड रिटन एग्ज़ाम, मात्र दोस्तों केवल क्वालिफाइड। अब तीसरी चीज़ क्या आ जाती है यहाँ पे देखना कि ये आपका फाइनल सिलेक्शन नहीं है, मतलब यहाँ पर भी आपको दोस्तों फिर जो है कहा जा रहा है कि आपका ये फाइनल सिलेक्शन नहीं है, हम आपके ज्वाइनिंग लेटर भेजेंगे। और इन चीज़ों को एक बार थोड़ा सा डिटेल में पढ़ना, थोड़ा सा जो है आपको पता चलेगा कि ये आपकी फाइनल लिस्ट मेरिट लिस्ट नहीं बनी है। No order of merit list, okay, यानी आपकी मेरिट लिस्ट ये क्रम से नहीं है और आपका हम जो है डिसाइड करेंगे कि कब आपका लेटर जो है किन कैंडिडेट को भेजना है और कितनी यहाँ पे जो है वैकेंसी है, यानी कितनी जो है आपकी डिमांड है, उनके अकॉर्डिंग हम लेटर शेयर करेंगे। ये तो हम केवल क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं जिनका एक मेरिट बन जाता है दोस्तों आपका ऑल इंडिया बेसिस। तो ये चीज़ें यहाँ पे आपके लिए जो कि दोस्तों ये मेरिट लिस्ट आपका मटेरियल असिस्टेंट का जारी किया गया था, ये आपका 16 फरवरी 2023 को है, तो इसको भी थोड़ा सा जो है ध्यान में ज़रूर रखो। और जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है भाई वो है आपकी ओवर कॉन्फिडेंस। आपको लग रहा है कि पेपर पास हो जाएगा, ओवर कॉन्फिडेंस बिल्कुल नहीं होना है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ आपके दिमाग में दोस्तों एक चीज़ आ रही होगी कि कट ऑफ को लेकर बहुत ज़्यादा कैंडिडेट, मैंने भी देखा है, मेरा भी वीडियो जो है बहुत ज़्यादा जो है चल रहा है, आपका कट ऑफ जो है हर कोई सर्च कर रहा है और कोई कट ऑफ बता रहा है 120, कोई 130 बता रहा है, जबकि हम जो है आपके 100 या 110 के बीच में अटके हुए हैं। ठीक है, ऐसा मैंने आपको प्रूफ भी दे दिया था कि क्यों अटके हुए हैं, इनके पीछे कुछ रीजंस हैं, क्योंकि जो पीछे एग्ज़ाम हुए हैं, क्योंकि भाई ये केवल एक तो है नहीं जो सबसे आसान एग्ज़ाम होगा और यहाँ कोई तोप वाले आकर बैठेंगे। एएससी जो आपका बेंगलोर है भाई, मैंने देखे हैं, अब जो आरटीए लगा रहे हैं और उम्मीद कर रहे थे कि भाई उनके नंबर मात्र चौरानवे कट ऑफ है, लेकिन उनके नंबर आ रहे हैं किसी के पंद्रह, किसी के पच्चीस, किसी के अट्ठावन। ओ भाई इतने आ रहे हैं और फिर उनको कॉन्फिडेंस आ रहा है कि हमारा जो है सिलेक्शन हो जाना चाहिए था, है ना, इस प्रकार का। और फिर ऐसा भी बोल रहे हैं कि भाई एएससी कर रही है, तो ये तो हमें पता नहीं कि एएससी कर रही है कि भाई आपके नंबर नहीं आए हैं, पहली चीज़। तो अब जितने भी कैंडिडेट हैं ट्रेड्समैन और फायरमैन का एग्ज़ाम देंगे, वो मैक्सिमम दोस्तों आप कोशिश करना कि आपके अटेम्प्ट मैक्सिमम हो, आप हाई स्कोर की ओर आगे बढ़ने की कोशिश करें। लेकिन वन बाई फोर्थ का नेगेटिव मार्किंग है, उस नेगेटिव मार्किंग से भी आपको बचना है। ऑफलाइन पेपर है, आप थोड़ा सा ध्यान रखना, नेगेटिव मार्किंग का भी ऑनलाइन होता है तो थोड़ा सा जो है आपको पता रहता है कि चीज़ें क्या, टाइमिंग वगैरह जो है सब कुछ चीज़ें चलती रहती हैं।
बट वहाँ क्या होता है कि आप ऑफलाइन में जो भी कर रहे हैं, जो सही कर रहे हैं या नहीं, तो 10 सेट या दोस्तों या फिर आप 5 या सेट आप एक बार ऑफलाइन भी ट्राई करें, कितना आपका गलत हो रहा है, कितना आपका जो है सही हो रहा है, उन चीज़ों को ऊपर भी काम आप करना स्टार्ट कर दीजिए। दूसरी चीज़ दोस्तों जो साइंस है उसके क्वेश्चंस आपको जो है उड़ा सकते हैं। दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग 10 या 15 क्वेश्चन जो अगर इनसे पूछेंगे तो आपको दिक्कत हो सकती है। तो पहली चीज़ इनको भी फोकस करिएगा, ठीक है ना, क्योंकि किसी भी चीज़ को छोड़ना आपको बिल्कुल नहीं है, ये चीज़ ध्यान रखना। अगर सिलेक्शन या फाइनल मेरिट लिस्ट तक और आप मेरे साथ दोस्तों ज्वाइनिंग लेटर तक देखना चाहते हो, क्योंकि दोस्तों मुझे पता है मैंने हर बच्चों से जो है बातचीत होती रहती है, एक बड़ा प्लेटफॉर्म है आपको जो कि छोटा लग रहा होगा बट बहुत ज़्यादा कैंडिडेट जुड़े हुए हैं दोस्तों। WhatsApp Group हो चाहे कहीं पर भी हो या फिर टेलीग्राम पे भी हो, तो उस जो आंकड़े के अकॉर्डिंग दोस्तों हमें जो है पता चल जाता है कि कैसे जो है क्या-क्या प्रोसेस होती है। तो जितने भी कैंडिडेट हैं वो एक चीज़ अपने दिमाग में ध्यान रखें कि मैं चाहे फायरमैन का कैंडिडेट हूँ चाहे वो ट्रेड्समैन का हूँ, मैक्सिमम अटेम्प्ट, लेकिन ध्यान रखना है आपकी नेगेटिव मार्किंग का, और प्रत्येक सब्जेक्ट को टच करना है और प्रत्येक सब्जेक्ट में अच्छा करके आना है। मेनली चीज़ यही होती है, क्योंकि दोस्तों जो है ना फाइनल मेरिट लिस्ट में आप जाओगे बाहर दुख तब होता है, तो उस चीज़ का थोड़ा सा जो है ध्यान रखना और पूरा जो है ना इन पे ध्यान रखना। आपको कट ऑफ पे ध्यान ना देकर अभी आपको इस चीज़ पे काम कर लेना चाहिए कि मैं कितना अटेम्प्ट कर रहा हूँ, किस सब्जेक्ट में जो है वीक हूँ, मैं किस सब्जेक्ट के जो है अच्छा नहीं कर पा रहा हूँ। क्योंकि ज-, अगर आपका ओवरऑल सब्जेक्ट, चारों सब्जेक्ट जो भी सब्जेक्ट दिए गए हैं वो अगर अच्छे होंगे तो आप अच्छा करके ज़रूर आ जाएंगे, डेफिनेटली आपका सिलेक्शन होगा। तो ये बात बतानी ज़रूरी थी यार, क्योंकि यार जब हम, अ, सभी चीज़ें जो है डिस्कस करते हैं तो एक चीज़ इसके बारे में भी बातचीत कर लेनी चाहिए। और रही बात आपकी 22 पेपर हो रहे हैं और 22 पेपर में क्या अलग-अलग जो है आपके यहाँ पे जो है पेपर बनेंगे, तो दोस्तों हो सकता है क्योंकि यार अलग-अलग जो है सेंटर पे अलग-अलग बनते होंगे, बट जैसे यहाँ पे एओसी जो है अगर ये पेपर बनाकर भेजेगी अलग-अलग सेंटरों पे, तो कुछ ना कुछ जो है लग रहा है कि आपके जो है पेपर सेम आने के चांस पूरे पूरे बनते हैं। दोस्तों हमारे पास मटेरियल असिस्टेंट का पेपर भी दोस्तों आप देखा होगा आ, पास आ गया था। हालांकि किसी को कह रहे थे कि हमें किसी सेंटर पे पेपर नहीं दिया गया था, लेकिन पता नहीं कि किस एक सेंटर था जिस पे पेपर घर पे दे दिया गया था या लेकर आ गए थे, ये मुझे नहीं पता, ठीक है।
उस पेपर को आपको ज़रूर देखना चाहिए। वेबसाइट पे पड़ा हुआ है study material A to Z dot in पे, क्योंकि यार वो पेपर जो है ना आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। पुराने वाले पेपर डाले हुए हैं, अभी जो है लेटेस्ट पेपर है उसको आप हेल्प करेगा। टेलीग्राम पे भी वो डाला हुआ है, तो सबको जो आपको टेलीग्राम पे भी हम प्रोवाइड करवा रखा है। पेपर दोस्तों पूरे पूरे चांस हैं कि सेम पेपर आपका बनकर आए एक ही जैसा। अगर एक जैसा पेपर बन के आएगा दोस्तों तो आपको बहुत ज़्यादा इस चीज़ का फ़ायदा होगा और आपका सिलेक्शन होने का। लेकिन अगर अलग-अलग सेंटरों में दोस्तों अगर आपके अलग-अलग यहाँ पे पेपर बनकर आ गए तो आपका यहाँ पे बुरा तरह से लॉस हो जाएगा, क्योंकि आपके पेपर एक जैसे जब तक नहीं होंगे तो मेंटेनेंस जो है दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल भी गड़बड़ा जाएगा। और फुल ऑफ चांस है कि सेम पेपर आपका जो है एओसी देगी, आपकी पूरी जो है उम्मीदों को ध्यान रखेगी और पूरी चीज़ें यहाँ पे होंगी। बट आप दोस्तों हमें अपडेट करना साथ में कि क्या-क्या चीज़ें जो है यहाँ पे होंगी और साथ में जो है क्या-क्या चीज़ें जो है आपका रिव्यू वगैरह जो है सभी जो है कैंडिडेट अपने व्हाट्सअप नंबर पे ज़रूर शेयर करेंगे, क्योंकि जिससे जो है दोस्तों हम मेरिट लिस्ट के बारे में या फिर आगे आने वाली जो कट ऑफ्स होंगी उनके बारे में भी डिसाइड होगा। क्योंकि कट ऑफ ये कट ऑफ नहीं है, ये कट ऑफ जब पेपर होगा आपका तब जाके जो है पता चल जाएगा कि कट ऑफ क्या जाएगी, क्या जो है आगे की सिचुएशन रहेगी। ये थोड़ी सी दोस्तों बात करना ज़रूरी था, वीडियो लंबा हो गया यार, बट मैंने जो बताया ना वो आपको कहीं पर भी नहीं मिलने वाला, यूट्यूब पे सर्च कर लेना, ठीक है। तो ये चीज़ें सभी ध्यान रखो आप जितने भी जुड़े हुए हो, क्योंकि दोस्तों काफ़ी कैंडिडेट एओसी के जुड़े हुए हैं। उम्मीद करता हूँ कि यार वीडियो अच्छी लगी होगी और कोई भी चीज़ें जो है आपको लगता है कि यार रह गई हो तो आप मुझे बता सकते। और अगर पेपर दोस्तों ओवरऑल बनता है तो आपका पेपर हलवा आने के बिल्कुल भी कम चांस हैं, ये चीज़ भी आप ध्यान रखना। पेपर अगर ओवरऑल आएगा तो मीडियम लेवल का पेपर आपको देखने को मिलेगा। तो ये सभी चीज़ें थी दोस्तों, ये इन चीज़ों में आप मार मत खाना, आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। सभी को कॉन्ग्रेचुलेसन, बेस्ट ऑफ लक। मिलते दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।